Sushma Sharma एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं और Nai Talim की शिक्षिका हैं।
मैंने ये देखा कि मेरे पिताजी बहुत ही स्नेह से उनके साथ के लोगों के साथ पेश आते थे। और मुझे याद है एक बार हमारे एक खेत में काम करने वाले वाला परिवार उन वे बीमार हो गए थे, बहुत ही बुरी तरह से बीमार हो गए थे दोनों। और मेरी माँ रसोई बनाकर पहले गरम खाना उनके यहाँ भेजती थी, उसके बाद हम लोग खाते थे। तो मुझे ऐसे लगता है कि ये एक आ, आ, बहुत ही स्नेह भरा संबंध जो है ये अहिंसा की तरफ जाने वाला है। इर्रेस्पेक्टिव ऑफ एज आप किस तरह से आ, आपके साथ के लोगों के साथ जुड़ते हो, अपने अगल-बगल के जीवों के साथ आप जुड़ते हो, उससे आ, उसका एक इम्प्रिंट आपके मन पे आ, बनता है। मैं ये मानती हूँ कि ये अहिंसा का मेरा शायद पहला अनुभव है जिसका अभी भी मुझे वो यादें हैं, आप पूछ रही हैं तो ध्यान में आ रहा है। Baba Amte बहुत बड़े पैमाने पर Gandhi विचारों से प्रभावित थे और वे मानते थे कि श्रम के आधार पर निर्माण के काम से ही हम सही मायने में समता ला सकते हैं। तो श्रम से दूर केवल बुद्धिजीवी तरीके से जीना ये कोई उनके भी सोच का एक हिस्सा नहीं था और इसीलिए उन्होंने लेप्रेसी पेशेंट्स को भी अपने श्रम से स्वावलंबी बनाने का एक बहुत बड़ा प्रयोग किया। It's new education, it's Nai Talim, नई and Talim. Nai is new and Talim is education. So the same word is used and there is uh, actually Nai Talim is from birth to death, but specifically Bunyadi Talim, basic education, is for school-based education from six, uh, 3 years to 14 years. ये विचार में दिल, दिमाग और शरीर, head, heart and hand, तीनों का एक रूप, तीनों की एक रूपता और तीनों में एक बैलेंस रखते हुए शिक्षा की प्रक्रिया चलाने की बात है, ताकि एक ऐसे इंसान का निर्माण हो जो केवल बुद्धि के आधार पे अपने आप पर गौर ना करे, उसी तरह से वह ये यह देख पाए कि निर्माण का काम श्रम के बगैर नहीं हो सकता है, इसीलिए श्रम करने वालों को भी उसमें बराबरी का मौका होना चाहिए। और चूंकि हम समाज में रहते हैं और समाज के बगैर हम जी नहीं सकते, तो समाज के साथ का व्यक्ति का संबंध भी बहुत ही कॉम्प्लीमेंट्री होना चाहिए। वो व्यक्ति विरुद्ध समाज, इस तरह का कोई रिश्ता नहीं होना चाहिए। इसीलिए वे कहते हैं कि ऐसे शिक्षा का प्रारूप जिसमें head heart and hand, दिल दिमाग और शरीर, इसकी एकरूपता और इसमें एक ठीक बैलेंस बना हुई बनी हुई शिक्षा अगर हम देते हैं तो हम अलग तरह के एक अहिंसक समाज की रचना कर सकेंगे। आज के वक्त में कॉग्निटिव साइंस के क्षेत्र में ब्रेन किस तरह से सीखता है इस संदर्भ में और आज के जो सामाजिक प्रश्न है उन सभी संदर्भों में मैं ऐसे देखती हूँ कि Nai Talim बहुत ही अपडेटेड एक शिक्षा का विचार है। Vinoba ji has evolved this thought and he says, and even Gandhi believed in it of course, कि तालीम should be new every time and in every place, it cannot be the same. तो वहाँ की समाज, वहाँ की वहाँ की भौगोलिकता, वहाँ के जीने के संसाधन, इन सभी के द्वारा अगर ये तालीम इनकी मदद से होने की बात है तो ये जगह जगह बदलेगी, उसके तत्व तो वही रहेंगे, अहिंसा के, प्रेम के, एक कंस्ट्रक्टिविज्म के साथ सीखने के, श्रम के आधार से सीखने के, पर बाकी चीजें बदलती जाएगी। जहाँ जो जो रिसोर्सेस हैं, जहाँ जिस तरह का समाज है, उसमें वह अलग अलग रूप लेगा। तो यह नित्य नूतनत्व, ये इसका प्राण है। तो स्वाभाविक रूप से इसमें futuristic होने का बेहद पोटेंशियल है। कुछ हद तक हाँ, कुछ बदलाव होने चाहिए, वो रेडिकल होने चाहिए महसूस करते हैं, पर अभी तक उतनी हिम्मत नहीं हो पा रही है, ये तो स्पष्ट है। कुछ हद तक अभी हमारे विद्यालय में मिडिल क्लास परिवारों के बच्चे आने लगे हैं, या ऐसे परिवारों से भी आते हैं जो अपने आप को डी कास्ट और डी क्लास बाय चॉइस करना चाहते हैं। पर अगर ज्यादातर आप अगर देखें तो क्या वो बहुत आसानी से आते हैं जिन्हें और चॉइसेस हैं? तो रिलेटिवली इतना आ, बड़े पैमाने पे Nai Talim की तरफ आने की सोच बढ़ ही है, ऐसा मैं नहीं कहूँगी। पर इतना ज़रूर है कि Nai Talim से over a period of time बच्चे जिस तरह से तैयार होते हैं, उसमें आ, आ, जो जिस तरह से बच्चा बदलता है, जिम्मेदार होता है, सेल्फ ड्रिवन होता है, यह देखने के बाद आ, बहुत बड़े पैमाने पे जो सीधे संपर्क में आते हैं या उन बच्चों को देखने वाले जो लोग होते हैं वो बदलते हैं और वो चाहते हैं इस विद्यालय में अपने बच्चों को भेजें। ये देखते हुए मैं ऐसे महसूस करती हूँ कि ये बदलाव तेजी से हो सकता है। ये बदलाव जिस तरह से युवा लोग देख रहे हैं, अभी किसानों की रैली देख रहे हैं, जिस तरह से घटनाएं होती है जेंडर के संदर्भ में, जिस तरह से ग्रेटा आज काम कर रही है, हमारे छोटे बच्चे भी अगर उससे प्रभावित हो रहे हैं तो युवा तो निश्चित होंगे। और मैं ऐसे मानती हूँ कि और होना चाहिए, एक समय आएगा कि हम दे और कोरोना का प्रकोप जो हमें सिखा रहा है कि कत-, कितने समय तक हम इस तरह से जाएंगे, जितना इंटरफियर करेंगे उतना हम नहीं चाहेंगे तो प्रकृति हमें सिखाने के लिए आज के वक्त में बहुत तैयार है और हमें काफ़ी तेजी से वह बताएगी कि आप कहाँ चूक रहे हो। तो मैं ऐसे मानती हूँ कि ये होगा और ये होगा और अहिंसक तरीके से जीना यही हमारे लिए अल्टरनेटिव है, हमारे एग्जिस्टेंस के लिए वो एक अनिवार्यता है और ये होगा, यही that keeps us going and I don't want to lose that hope.